हेलो गाइस, मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। मैं फ़िलहाल कतार में हूँ। मेरा नाम aezaz patel है। मैं कतार में सेल कंपनी में आया हुआ हूँ मदीना ग्रुप से। सेल जीटीएल का शटडाउन है यहाँ पे फोर्टी फाइव डेज़ का, फोर्टी फाइव टू टू मंथ्स का। फ़िलहाल में फोर्टी फाइव डेज़ का शटडाउन है। तो मैं यहाँ पे आओ, आया हुआ हूँ कतार में global village camp C5 में, shaqab c5 में आया हुआ हूँ। मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं कहाँ पे रह रहा हूँ और यहाँ की जो फैसिलिटी सेल वालों ने और मदीना वालों ने दी है वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप लोग अगर आते हो कतार में, ये कंपनी में मदीना ग्रुप है, क्यूकॉन है, दोशान है वगैरह कंपनी में आते हो तो आपको कैसी फैसिलिटी मिलती है। जो मैं कंपनी में आया हूँ मदीना ग्रुप में, मुझे कैसी फैसिलिटी मिली है वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ताकि आप भी नेक्स्ट टाइम आने के पहले आप देख के मेरा वीडियो आ सकते हो। मैं ये नहीं कहूँगा कि ख़राब फैसिलिटी है और मैं ये भी नहीं कहूँगा कि बहुत बहुत अच्छी फैसिलिटी है। जिस तरह से आ, साल भर होते जाते हैं, शटडाउन नए नए मिलते जाते हैं, उस तरह से ये लोगों के फैसिलिटी भी बहुत कम होती जा रही है। ये है नई बिल्डिंग्स जो मैं आपको यूट्यूब में, ये मेरे वीडियो में बता रहा हूँ। ये वहाँ पे है एक नंबर की बिल्डिंग या दो नंबर की बिल्डिंग, तीन नंबर, चार नंबर, ऐसे तकरीबन ये लाइन में नौ बिल्डिंग है और आगे एक बिल्डिंग है। मैं आपको मेरा बिल्डिंग बताना चाहूँगा। ये तीन मंजिली का बिल्डिंग है। ये फर्स्ट फ्लोर, ये सेकंड फ्लोर और उसके ऊपर थर्ड फ्लोर। जिधर मैं रह रहा हूँ सेकंड फ्लोर, वो भी मैं आपको बताऊँगा। ये देखो कपड़े यहाँ पे लॉन्ड्री वगैरह की सुविधा है, लेकिन फ़िलहाल क्या है कि लॉन्ड्री में भी कपड़े अच्छे नहीं धो के आते हैं। इसके लिए कुछ लोग ऐसे भी धो सकते हो, अपने आप से भी धो सकते हो। कूड़ा वगैरह, ये डस्टबिन वगैरह है, यहीं पे पड़ा हुआ है। कहीं पे भी, कहीं पे भी देखो आपको कुछ ना कुछ धोया हुआ और सूखा हुआ मिलेगा, कपड़े वगैरह जो शटडाउन में लोग आते हैं। बारह घंटे का हमारा ड्यूटी रहता है। बारह घंटे में से तकरीबन आधा आधा घंटा ट्रैवलिंग में हो जाता है, यानी तेरह घंटा ड्यूटी रहता है। तेरह घंटे में से सिर्फ हम लोगों को घर पे बात करने के लिए चंद एक घंटा पंद्रह बीस मिनट रहता है, फिर बाद में इतने काम से थके हुए थे तो सो जाते। ये थर्ड फ्लोर है, ये थर्ड फ्लोर है, ठीक है। अब मेरा रूम बताऊंगा मैं सेकंड फ्लोर में, ठीक है। जो नई बिल्डिंग है, नई बिल्डिंग का आप देख सकते हो फैसिलिटी कैसा है, ठीक है। आइए, ये नई बिल्डिंग है वगैरह। ये लाइन में नौ रूम है और ये लाइन में नौ रूम है। इस तरह से 54 रूम है पूरे एक बिल्डिंग में। इन एक बिल्डिंग 54 रूम में कितने लोग रहते वो भी मैं आपको बताऊंगा। ये है मेरा रूम नंबर 22। ये रूम में हम लोग चार बेड है और एक डबल बेड है, टोटल पांच बेड है। एक, दो, तीन, चार और पांच। एसी रहेगा लेकिन इसमें हीटर बिल्कुल भी नहीं है। हीटिंग का काम ये करता ही नहीं है एसी में, ठीक है। लॉकर रहेगा, लॉकर अच्छा फैसिलिटी है, लॉकर दिया हुआ है। झाड़ू वगैरह कुछ दिया नहीं है, हम अपने आप पे भी झाड़ू मार सकता है, क्लीन कर सकता है, लेकिन झाड़ू वगैरह ना डोल वगैरह, डोल है डस्टबिन का यहाँ पे दिया हुआ है, ये रहा, ठीक है। यहाँ पे आओ तो आप लोगों को चादर, बेडशीट, पिलो, पिलो कवर और ब्लैंकेट वो चीज मिलेगी आपको, और बेड मिलेगा, लॉकर मिलेगी, ठीक है। ये मेरे रूम की बात है, ये रूम है हमारा।